दोस्तों, हमने पहले बात की थी क्लासिक कन्वेंशनल थ्री function hall में रखे हुए एंटीक टू व्हीलर्स के बारे में। अब हम बात करेंगे इसमें रखे हुए antique cars के बारे में। जैसा मैंने पहले भी कहा था, क्लासिक कन्वेंशनल three function hall एक हैदराबाद का मशहूर और बड़ा function hall है, जो कि शमशाबाद में है। तो आइए दोस्तों, देर ना करते हुए देखते हैं antique cars जो कि सजाई हुई है क्लासिक कन्वेंशनल three function hall में। तो आइए दोस्तों, पहले देखते हैं ये गाड़ी जो कि जिसका नाम है ऑस्टिन सेवन, और इसका कलर और इसका शेप इतना खूबसूरत है दोस्तों, काफ़ी इसको आमने सामने से देखने से काफ़ी खूबसूरत दिख रही है ये गाड़ी। आप देख सकते हैं ये उस वक्त का नंबर है और इसका कलर भी बहुत बेहतरीन है। ये एक एंटीक पीस है और मेरा अंदाज़ा है कि ये सौ साल से ज़्यादा पुरानी गाड़ी है। और इस गाड़ी के आप टायर भी देख सकते हैं, इसके टायर में जिस तरीके से बाइक को गाड़ियाँ वगैरह रहते हैं, वो इस तरीके के ये गाड़ियों का व्हील होते हैं। ये देखिए इसके टायर्स में। और ये गाड़ी की और एक, एक ख़ासियत ये रहती है कि ये सेल्फ स्टार्ट नहीं होती है, इसे यहाँ सामने ये जो हैंडल होती है इससे स्टार्ट करना पड़ता है। पहले गाड़ी को बाहर से स्टार्ट करना पड़ता है, उसके बाद अंदर जाके बैठना पड़ता है। ये देखिए, ये गाड़ी फिराने से, ये हैंडल फिराने से गाड़ी स्टार्ट होती है। ऑस्टिन सेवन इसका नाम है दोस्तों। ये एक एंटीक पीस है और सौ साल से ज़्यादा पुरानी है। ये अंदर का हिस्सा आप देखिए, अंदर का भी बहुत बेहतरीन है। और ये इसमें चार जने, ड्राइवर को मिला के चार जने बैठने की कैपेसिटी दिया हुआ है दोस्तों। देखिए कई मीटर है, मीटर है और कई चीज़ें इसमें है जो अब हो सकता है तब में अब में कुछ चेंजेस आए होंगे, ऐसा भी रह सकता है। ये देखिए ये हैंडल इसकी, और ये है इसका पेट्रोल टैंक। ये देखिए ये पेट्रोल टैंक है। और ये देखिए ये उस वक्त के ये साइड इंडिकेटर है, ये बम्पर है, ये साइलेंसर ये। और इसके अलावा ये एक बात भी हो सकती है दोस्तों कि उस वक्त जो गाड़ियाँ रहते थे उसमें कोई चीज़ एक्स्ट्रा भी रह सकती थी। एक्स्ट्रा मतलब कोई मतलब नहीं, जैसा कि यहाँ पे हम देख सकते हैं दो तीन खाने ड्रॉ के तौर पे इसमें है, हैंडल लगे हुए जिस पे छोटे, तो हो सकता है कि इंजन ऑयल या ऐसे कोई चीज़ के लिए, या उस वक्त हो सकता है ऐसा प्लग वगैरह वो उसके लिए गाड़ियों में प्लग भी रहता था उस वक्त के लिए सेपरेट एक ड्रॉ के तौर पे वो हैंडल लगाकर दे सकता था। ऐसे कई रहते हैं। और ये है रोल्स रॉयल निज़ाम की गाड़ी दोस्तों, ये है निज़ाम की गाड़ी।
ये उस वक्त की रोल्स रॉयल है दोस्तों, और ये निज़ाम की गाड़ी है। और अभी हम जो गाड़ी देखे ऑस्टिन सेवन, ये उससे ज़्यादा पुरानी है दोस्तों। और इसका दाम तो कुछ नहीं बोल सकते, अनमोल चीज़ है दोस्तों। ये अंदर का हिस्सा देखिए, काफ़ी खूबसूरत है ये, और बाहर से भी इसका कलर डिज़ाइन जो है काफ़ी खूबसूरत। और अंदर ये देखिए क्लच, एक्सीलेटर, ऐसे ये गियर है ना, ये सब काफ़ी बड़ा फ़र्क तो नहीं है ये स्टार्ट करने के। ये सेल्फ स्टार्ट गाड़ी है दोस्तों, ये सेल्फ से स्टार्ट होने वाली गाड़ी है। और ये अंदर का हिस्सा काफ़ी खूबसूरत है, ख़ास करके देखिए इसमें कई एक्स्ट्रा मीटर्स ऐड हो गए हैं, सीट, हैंडल। ये देखिए ये पेट्रोल की टैंकी और ये आप देख सकते हैं पूरे, ख़ास करके बहुत खूबसूरत देखने से बहुत खूबसूरत दिख रही है दोस्तों ये ये गाड़ी। ये देखिए आप सामने का हिस्सा, और इसमें जगहों पर निज़ाम का जो टैग होता है जो वो, ये देखिए ये निज़ाम का मार्क लगा हुआ है, ये उस वक्त का नंबर है। नंबर प्लेट पर भी निज़ाम का मार्क लगा हुआ है, आप देख सकते हैं। और इसके अलावा जो दूसरा ट्रेडमार्क होता है निज़ाम का, गाड़ी पर भी कई जगहों पर मुझे निज़ाम का ट्रेडमार्क लगा हुआ दिखा। ये देखिए आप, ये पेट्रोल टैंक है इसकी, ये देख सकते हैं आप। ये हैंडल, ये अंदर का हिस्सा, मेरे मुझे देखकर ऐसा लग रहा है दोस्तों ये इसमें तकरीबन पाँच या छः जने, पीछे तीन से चार जने बैठने लोगों की जगह है। ये देखिए ये दूसरे हैंडल्स है, हॉर्न वगैरह, लाइट इंडिकेटर्स के स्विचेस दिया गया है दोस्तों। ये देखिए इसके, ये आप देख सकते हैं सामने निज़ाम का ट्रेडमार्क यहाँ पर बिल्कुल इसके लाइट के नीचे दिख रहा है। ये ये भी एक निज़ाम का, ये मेरे ख्याल से निज़ाम का ट्रेडमार्क नहीं है, ये तो रोल्स रॉयल का ट्रेडमार्क है। निज़ाम का ट्रेडमार्क अभी हमें साइड में लाइट के नीचे दिखा था। ये देखिए आप, ये ये देखिए निज़ाम का जो ट्रेडमार्क है, ये गाड़ी पर निज़ाम का ट्रेडमार्क भी लगा हुआ है। और जैसे कि मैंने पहले भी कहा, ये चीज़ का तो दाम नामुमकिन है, ये एक अनमोल चीज़ है।
काफ़ी खूबसूरत देखने में दिख रही है दोस्तों ये गाड़ी, बहुत खूबसूरत देखने में दिख रही है इसका। और ये एक बेहतरीन एंटीक पीस है, जैसे कि मैंने पहले भी कहा, क्लासिक कन्वेंशनल three function hall में ये ख़ास करके दो एंटीक गाड़ियों को अंदर रखा गया है ताकि आने वाले बाराती से देख सके, उन्हें एक इंटरटेनमेंट के लिए, बारातियों के इंटरटेनमेंट के लिए ये गाड़ी रखी गई है। आजकल एक नया एक नया फैशन हो गया है दोस्तों, सेल्फी। तो उसके लिए ख़ास करके function hall में कोई कोई कुछ रख रहा है, जैसा कि कोई वाटर फाउंटेन रख रहा है, कोई रख रहा है, लेकिन यहाँ पर ये एंटीक टू व्हीलर और फोर व्हीलर रखे गए। वैसे इस कार को एक कांच के घेरे में रखा गया है दोस्तों, ताकि लोग ज़्यादा उसे छीने की कोशिश ना करें, जिससे स्क्रैचेस पड़ने का ऐसा ख़तरा हो सकता है दोस्तों, और ज़्यादा करीब आने की कोशिश ना करें। जो भी फ़ोटो कुछ उतरना है तो दूर से वो उतर सकते हैं।